जय हिंद। है Jharkhand बोर्ड class 12 यानी कि इंटरमीडिएट आर्ट्स के छात्रों का Sociology का प्रश्न पत्र जिसका एग्जाम आज हुआ है। और बच्चों मैं आज इस वीडियो के माध्यम से इसमें दिए गए सभी तीसों ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का उत्तर एक एक करके आपसे छात्रों को बताऊंगा। तो चलिए आप लोग तैयार हो जाइए और सीरियल नंबर 1 से लेकर के 30 तक के सभी प्रश्नों के उत्तर को मिलाना शुरू कीजिए और देख लीजिए कि 30 में से आपने कितने प्रश्नों का सही जवाब दे करके आया है और कितने प्रश्नों का गलत जवाब दिया है। और बच्चों इसमें आपका पहला प्रश्न पूछा गया था कि सांस्कृतिक विडंबना का सिद्धांत किसने दिया? तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी आगबर्न ने। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका दूसरा प्रश्न पूछा गया कि ताना भगत आंदोलन संबंधित है किससे? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी जनजातियों से, जो आपका झारखंड से ही संबंधित है। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो तीसरा प्रश्न पूछा गया है वह है कि जनजाति जीवन में गोतुल प्रतिनिधित्व करता है किसका? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये युवा संगठन का। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो चौथा प्रश्न पूछा गया है वो पूछा गया है कि सोरोरेट क्या है? सोरोरेट क्या है? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये साली विवाह। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि पांचवा प्रश्न पूछा गया है वह है कि धार्मिक जीवन का प्रारंभिक स्वरूप का सिद्धांत किसने दिया? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी दुर्खिम ने। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका अगला प्रश्न पूछा गया कि समाजशास्त्र की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो बच्चों ये हुआ था आपका 1838 ईस्वी में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया है वह कि आत्महत्या का सिद्धांत किसने दिया? तो बच्चों ये जो सातवां प्रश्न है तो इसका सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी दुर्खिम ने। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो आठवां प्रश्न पूछा गया है वह कि किसने कहा समाजशास्त्र सामाजिक संबंध का जाल है? तो ये कहा था आपका जो देख रहे हो ऑप्शन नंबर डी में मैकाइवर एवं पेज ने। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि नौवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि भारत में कितने प्रतिशत राष्ट्रीय आय कृषि से प्राप्त होती है? तो बच्चों इसका जो सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर ये होगा 28%। बहुत जगह जो 25% लगता है लेकिन 25 से नज़दीक आपका 28% ही है, यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ये। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि दसवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि महिला आंदोलन का आधार क्या रहा है? तो नारीवादी रहा है, यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। इसका बच्चों आपका ग्यारहवां प्रश्न पूछा गया कि सर्वप्रथम किसने सोशल कॉन्ट्रैक्ट पद का प्रयोग किया है? तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी रोस ने। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि बारहवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि हरित क्रांति संबंधित है किससे? तो ये कृषि से संबंधित है जो 60 के दशक में हुआ था। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि तेरहवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि मेक इन इंडिया का उद्देश्य क्या है? मोदी जी ने जो मेक इन इंडिया शुरू किया है तो इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है आत्मनिर्भर भारत बनना, आर्थिक विकास करना, आधुनिक मशीनों का प्रयोग करना, यानी कि इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी।
इसके बाद बच्चों आपका जो चौदहवां प्रश्न पूछा गया है वह कि किसने कहा मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, तो ये कहा था अरस्तु ने, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि पंद्रहवां प्रश्न पूछा गया वह है कि सरहु सरहुल किस राज्य का एक प्रसिद्ध पर्व है, तो बच्चों ये झारखंड का प्रसिद्ध पर्व है, आप लोग भी जानते हैं, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। इसके बाद बच्चों आपका सोलहवां प्रश्न पूछा गया कि ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में, और किसने की थी आप लोग कमेंट में बताइएगा। बच्चों इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो आपका अगला प्रश्न पूछा गया कि राष्ट्रवाद का अर्थ है, राष्ट्रवाद का क्या अर्थ है, तो बच्चों यहाँ पर जो आप लोग ऑप्शन देख रहे हैं ए बी सी, ये तीनों जो आपका गलत गलत है, यानी कि इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि अठारहवां प्रश्न पूछा गया हुआ है कि किस राज्य में साक्षरता दर सबसे ज्यादा है, तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी केरल, जहां पर निन्यानवे परसेंट लोग जो है साक्षर हैं, पढ़े लिखे लोग हैं। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया उन्नीसवां प्रश्न वह है कि प्रत्यक्षवाद की अवधारणा किसने दी, तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा option number B Auguste Comte ने। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो बीसवां प्रश्न पूछा गया है वह है कि चिपको आंदोलन संबंधित है किस किससे, तो ये वृक्ष से संबंधित है, यानी कि इसका सही उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला प्रश्न पूछा गया इक्कीसवां प्रश्न वह है कि भूमंडलीकरण की विशेषता क्या है, तो इसका जो हम लोग देख रहे हैं ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है सार्वभौमिकता, ये होगा। इसका बी में दिया गया सजातीयता, ये होगा। इसका सी में दिया गया एकीकरण, और इसमें जो हम लोग देख रहे हैं डी में दिया गया इनमें से सभी। तो बच्चों इसका सही उत्तर क्या होगा, इसका सही उत्तर होगा आपको ऑप्शन नंबर डी ही, यानी कि इनमें से सभी। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो बाईसवां प्रश्न पूछा गया है वह कि परियोजना कार्य के जनक कौन है, परियोजना कार्य के जनक कौन है, तो डब्ल्यू एच किलपैट्रिक, यानी कि ऑप्शन नंबर ये सही है। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि तेईसवां प्रश्न पूछा गया है वह कि वर्ग संघर्ष का सिद्धांत किसने दिया था, तो कार्ल मार्क्स ने दिया था, यानी कि इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ये हुआ। इसके बाद बच्चों आपका चौबीसवां प्रश्न पूछा गया कि हरित क्रांति किस राज्य में सबसे ज्यादा सफल हुई थी, तो पंजाब में। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो पच्चीसवां प्रश्न पूछा गया था वह कि उपनिवेशवाद किस सोच का प्रतिफल है, तो ये साम्राज्यवाद का प्रति जो है प्रतिफल है। इसमें जो उपनिवेशवाद में जो अधिक से अधिक राज्यों को हड़पने या जीतने का प्रयास किया जाता है। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका अगला यानी कि छब्बीसवां प्रश्न पूछा गया है वह कि आदिवासी महासभा का संगठन था, क्या था, मुंडा लोगों का था, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका सत्ताईसवां प्रश्न पूछा गया है कि नई राष्ट्रीय जनसंख्या नीति कब घोषित की गई, तो दो हज़ार ईस्वी में, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही होगा। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़े तो आपका जो अगला यानी कि अट्ठाईसवां प्रश्न पूछा गया है कि निम्न में से कौन सी आदिवासी समाज मातृ प्रधान है, तो गारो होगा, यानी कि इसका सही उत्तर हो गया ऑप्शन नंबर ये।
इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आपका जो उनतीसवां प्रश्न पूछा गया हुआ है कि भारतीय अर्थव्यवस्था का मॉडल किस प्रकार की है, तो ये मिश्रित है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। इसका बच्चों हम लोग आगे बढ़ें और तीसरे प्रश्न के उत्तर को देखें। इससे पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके इसके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके रख लीजिए, ताकि मैं ठीक इसी तरह से आप लोगों को हमेशा के लिए हेल्प कर सकूँ। तो बच्चों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आपका जो तीसवां प्रश्न है उसके उत्तर को हम लोग देखते हैं। और बच्चों इसमें आपका जो प्रश्न पूछा गया तीसवा में कि 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में प्रति 1000 पुरुष पर स्त्रियों की संख्या कितनी है, तो बच्चों इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी तीन नौ सौ निन्यानवे। इसके बाद बच्चों हम लोग आगे बढ़ें तो आप लोगों का जो सब्जेक्टिव प्रश्न पूछे गए थे आप लोग देख सकते हैं क्या क्या पूछा गया था, तो आप लोग देखते जाइए इक्कीस, इकतीस, बत्तीस, इसका तैंतीस, चौंतीस, इसका पैंतीस, इसके बाद छत्तीस, इसके बाद सैंतीसवां प्रश्न है। और इसके बाद इधर भी आप लोग देख सकते हैं कि बहुत सारे जो है आपका लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न भी पूछे गए थे। और बच्चों मैंने आप लोगों को जो बताया था उसमें से बहुत सारे प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे गए थे। तो बच्चों ठीक इसी तरह से आप लोग बोर्ड एग्जाम का बहुत ही अच्छे ढंग से तैयारी कीजिएगा और मैं भी आप लोगों को हेल्प करूंगा। इसीलिए बच्चों आप लोग इस यूट्यूब चैनल को एक बार फिर से कहते हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि हम आप लोगों को ठीक इसी तरह से हेल्प कर सकें। तो बच्चों फिर से मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, जय झारखंड, जोहार Jharkhand, thank you, best of luck, धन्यवाद।